तो अगर आप एक इन्फिनिक्स स्मार्टफोन यूजर हो तो आपके मन में जो भी डाउट से Android 12 अपडेट को लेके या फिर Android 12 अपडेट करने के बाद जो भी इशूज आए कुछ भी लेकर जो भी आपका डाउट था सब इस वीडियो में क्लियर कर दूँगा मैं क्योंकि मेरे पिछले आगे वीडियो पे आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स किये हैं इसलिए मैं ये वीडियो मनाने के लिए तैयार हो चुका हूँ बूरे डिटेल लेके आप लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर वीजेगा चलिए हम स्टार्ट करते हैं जैसे कि मैंने पहली वाली वीडियो में भी बताया था कि इंफिनिक्स नोट 11 एंड नोट 12 इंफिनिक्स 0 5G यह तीन स्मार्टफॉन में एंडूड 12 को रॉल आउट क डिया यानि कि धीरे धीरे एक साथ नहीं बेजेंगे कि आपको एक साथ एंडूड 12 कर दिया तो आपको मिल जाएंगे लेकिन ये confirm हो चुका है धीरे दिरे आपके डिवाइस में एंडूड 12 का अप्डेट आपको देखने को मिल जाएगा लेकिन कुछ लोग कमेंट्स कर र के OS के update हमें मिलते हैं, चाहे हो कोई भी smartphone brand हो, किसी का भी हो, उस पे हमें issues देखने को मिलते हैं, क्योंकि Android OS के update के बाग में हमें कुछ ना कुछ issues देखने को अपने device में, या फिर hitting, या फिर hang, या फिर कुछ भी हमें देखने को मिलता है, तो वो security page का जो भी हमें monthly update मिलता है, आप लोग को भी मिलता होगा, monthly security page update से, इसको fix कर दिया जाता है दीरे दीरे, क्योंकि मेरा भी जब Android 12 का update मुझे मिला था, तो मुझे भी काफी सारे issues देखने को मिले थे, काफी कुछ मुझे face करना परा, लेकिन उसके बाद में जब security page के update आने लगे, उससे दोरा दोरा करक सब fix कर दिया जाता है, OS update आने के बाद में हर कोई smartphone में ये देखने को मिलते हैं, और रही बाद की कब तक update पूरे device में मिलेंगे, तो दोस्तों उन्होंने rollout कर दिया है, तीन phone के बारे मैंने आपको बताया, not 11, not 12, 05G, और उन्होंने अपने Twitter account, official account पे भी जो Twitter India है, उन पे country में तो नहीं आया अभी तक, लेकिन इंडिया में उन्होंने post कर दिया, कि उन्होंने rollout कर दिया, धीरे धीरे सब smartphone में देखने को मिल जाएंगे, तो गबरानी कोई बात नहीं, अगर आप Infinix Note 11, Note 12, या फिर Infinix 05G user हो, तो और आवेट कर लो, आपके device में Android 12 का update confirm है, मिले कई मिलेगा, क्योंकि मैंने आप लोगों को दिखा दिया है, कि Twitter पे post हो चुका है, बहुत जल्दी आप लोगों को देखने को मिलेगा, और जो भी आपके problems है, वो Android 12 update को लेके, वो security page के update के दौरा आपके जो भी 30-40 issues है, वो fix कर दिया जाएगा, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के पूरे doubt क्लियर हो चुके होंगे,